हेलो स्टूडेंट्स, मैं आपकी पूजा मैम आप सभी का शांति कुंज ऑनलाइन क्लासेस में स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज जीके एंड मोरल वैल्यू की क्लास में हम सीखेंगे, आज पढ़ेंगे सामान्य ज्ञान यानी कि जीके के। तो बच्चों, हमारा सिलेबस पूरा हो चुका है, अब से हम लोग रिवीजन करना शुरू करते हैं। तो रिवीजन सबसे पहले मैं ऐसा आपको करवाती हूँ, पार्ट पंद्रह, बहुउद्देशीय नदी परियोजनाएं, तो जो कि मैं आपको करवा चुकी हूँ, लेकिन फिर से दोबारा से करना चल शुरू करते हैं हम लोग। भारत में बहने वाली अनेक नदियों पर बड़े-बड़े बांध बनाए गए हैं। इन बांधों के द्वारा रोके गए पानी का कई परियोजनाओं में उपयोग किया जाता है। इस पानी से बिजली उत्पन्न की जाती है तथा खेतों की सिंचाई की जाती है। यही कारण है कि इन परियोजनाओं को बहुउद्देशीय परियोजनाएं कहते हैं। भारत की बहुउद्देशीय नदी परियोजनाओं को उस राज्य से मिलाइए जहां ये स्थित है। तो कुछ परियोजनाओं के नाम आपको यहाँ पे दिए हुए हैं, आपको सिर्फ यह बताना है कि परियोजनाएं ये कौन से राज्य से संबंधित हैं या किस राज्य में है। ठीक है, जैसे कि सबसे पहले है नागार्जुन सागर परियोजना, जो कि कहाँ है? आंध्र प्रदेश में। आपने आंध्र प्रदेश लिख दिया। उसके बाद है बच्चों रिहंद बांध योजना। रिहंद बांध योजना है उत्तर प्रदेश में। उसके बाद है तुंगभद्रा परियोजना। तुंगभद्रा परियोजना है बच्चों कर्नाटक में। उसके बाद में है टिहरी डैम परियोजना, जो कि उत्तराखंड में स्थित है। उसके बाद में है भाखड़ा नांगल योजना, जो कि आपको पता है भाखड़ा के नाम से समझ रहे हैं, पंजाब में है। फिर है फरक्का परियोजना। फरक्का परियोजना है बच्चों बताइए पश्चिम बंगाल में। ऑलराइट, उसके बाद में है थीन डैम परियोजना। थीन डैम परियोजना भी पंजाब में स्थित है। उसके बाद में है हीराकुंड परियोजना। हीराकुंड परियोजना है बच्चों ओडिशा में। उसके बाद इंदिरा गांधी नहर, जो कि राजस्थान में है। उकाई परियोजना। उकाई परियोजना है बच्चों गुजरात। उसके बाद देखिए नेक्स्ट है चंबल परियोजना। चंबल परियोजना मध्य प्रदेश में स्थित है। और आखिर में आपका बचा कोयला परियोजना। कोयला परियोजना है बच्चों महाराष्ट्र में। ऑलराइट, इस प्रकार से परियोजना आपको बता दी गई है। देखिए यहाँ पे कुछ पिक्चर्स भी बने हुए हैं इनके, जैसे कि भाखड़ा नांगल बांध का, टिहरी बांध का, नागार्जुन बांध का, धी तीन बांध का, दिख रहे हैं ना आपको। तो ये बांध हमारे बनने से नदियों का पानी जो है उसका सही उपयोग किया जा सकता है। तो आप लोग अच्छी तरह से ही किया हुआ, पहले मैं करवा चुकी हूँ, दोबारा से आप इसको अच्छी तरह से पढ़ लीजिएगा, समझ लीजिएगा, आपके बहुत जल्दी एग्जाम्स होने वाले हैं, तो उसकी तैयारी करना आप अभी से शुरू कर दीजिए। ओके स्टूडेंट्स, आज की क्लास में बस इतना ही। उसके बाद मैं आपको नेक्स्ट क्लास में मिलती हूँ। तब तक आप अपने घर में रह के अच्छे से पढ़ाई कीजिए, क्योंकि बहुत जल्दी ही आपके स्कूल खुलने वाले हैं, तो अपनी पढ़ाई करना आपको बहुत ज़रूरी है। तो सब कुछ अपना काम कंप्लीट करके रहिए और अच्छे से अपडेट बन के रहिए। हम लोग फिर नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।